नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे चना की एक बहुत ही शानदार वैरायटी के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, चना की बुआई का समय धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है और जब आप चने की बुआई करने जाते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में यही सवाल आता है कि हम इस साल कौन से चने लगाएँ जिससे ज़्यादा पैदावार मिले। देसी चना लगाएँ या फिर काबुली चना लगाएँ या फिर विशाल काटिया, कई प्रकार की वैरायटियाँ आपको देखने को मिलती है। लेकिन आपको उचित वैरायटी को लगाना चाहिए ताकि आपके खेतों में वह वैरायटी अच्छा उत्पादन दे सके। तो चलिए मध्य प्रदेश के लिए सबसे बेस्ट वैरायटी के बारे में आगे वीडियो में बात करने वाले हैं, तो आप वीडियो को अंत तक देखिए और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल पर नई नई जानकारी देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, जिस वैरायटी के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है जवाहर चना छत्तीस। इस वैरायटी को जे जी छत्तीस के नाम से भी जाना जाता है। इसके बारे में बहुत सारे किसान भाई जानते ही होंगे या फिर यूट्यूब पर आपने बहुत सारे वीडियो के अंदर इस वैरायटी का नाम सुना भी होगा। किसान भाइयों, यह मध्य प्रदेश के लिए सबसे अनुसंचित वैरायटी है। मध्य प्रदेश के हर एक ज़िले में आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। इस वैरायटी को जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर द्वारा सन 2016 में विकसित किया गया था। किसान भाइयों, इसके चने का रंग जो है गहरे भूरे रंग का रहता है, मतलब जो चने के अंदर दाना निकलता है वह दाना गहरे भूरे रंग का दाना निकलता है। साथ ही साथ इस वैरायटी में काफ़ी ज़्यादा फुटान आपको देखने को मिलेगा। अन्य वैरायटी की तुलना में इस वैरायटी में फुटान आपको ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। और इसके अलावा सबसे प्रमुख बात यह है कि इस वैरायटी में उकटा रोग का अटैक बहुत ही कम देखने को मिलता है। अगर इस वैरायटी के पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी 110 से 120 दिन के अंतराल में पककर तैयार हो जाती है। चार पाँच दिन ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इसी समय अंतराल में यह वैरायटी पककर तैयार हो जाती है। अगर उत्पादन की बात करें तो आप अगर चने की फसल की अच्छी तरीके से देखरेख करते हैं, समय समय पर उसमें खाद प्रबंधन और पानी का ध्यान रखते हैं, तो आप 12 से 14 कुंटल प्रति एकड़ इस वैरायटी का उत्पादन निकाल सकते हैं। अगर मौसम में फेरबदल होते हैं, कुछ प्राकृतिक आपदा आती है तो उस वजह से पैदावार कम हो सकती है, लेकिन अगर उचित तरीके से खेती की जाए तो 12 से 14 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाला जा सकता है। इस वैरायटी में केवल एक ही समस्या आती है कि इस वैरायटी की हाइट थोड़ी ज़्यादा होती है। इस वजह से जब तेज़ हवाएं चलती है या फिर बारिश जैसी संभावना होती है तो ऐसी स्थिति में इस वैरायटी के पौधे जमी दोष भी हो सकते हैं, ज़मीन पर गिर सकते हैं। अगर बारिश नहीं आती है, हवाएं नहीं चलती है तो सबसे बेस्ट वैरायटी यह मानी गई है। तो आप इस साल चना की कौन सी वैरायटी लगाने वाले हैं, comment में ज़रूर बताइए और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल के साथ में लगातार बने रहें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।